मैंने अभी हाल ही में ये cordless multi head power tool purchase किया था। आज के वीडियो में मैं आपको इसके सभी हेड की टेस्टिंग करके दिखाऊंगा। मैंने इसमें बैटरी अटैच कर ली है। सबसे पहला जो हेड अटैचमेंट है ये हमारा drill plus driver head attachment है। इसे मैं इसके मेन फ्रेम के साथ लॉक कर देता हूँ। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके मेन फ्रेम में ब्रशलेस मोटर का इस्तेमाल किया गया है और ये पुश बटन है, इससे आप प्रेस करके इसकी मोटर की अलग-अलग तीन स्पीड लेवल का सिलेक्शन कर सकते हैं। अभी जो हमने ड्रिल प्लस ड्राइवर अटैचमेंट लगाया इसमें रेड स्लाइडर बटन है, इससे आप आगे को स्लाइड करके स्पीड टू सिलेक्शन यानी हाई स्पीड और पीछे को स्लाइड करके लो स्पीड यानी स्क्रू ड्राइवर मोड में सिलेक्ट कर सकते हैं। हमने स्क्रू ड्राइवर का नाइन नंबर टॉर्क जो है उसको सिलेक्ट किया है। अब हम यहाँ पर एक बिट जो है उसे कनेक्ट करने वाले हैं। इस बिट को कनेक्ट करने के बाद अब हम यहाँ पर इसे स्क्रू ड्राइवर की तरह यूज़ करेंगे। तो मैंने नाइन लेवल इसका टॉर्क रखा है और यहाँ पर एक हमारे पास टूल है जिसमें स्क्रू जो है वो लगे हैं, उनको हम अनस्क्रू करके देखते हैं। अच्छा, ये जो स्क्रू ड्राइवर अटैचमेंट है इसमें अलग-अलग टॉर्क सेटिंग है जिससे कि ज़रूरत के अनुसार टॉर्क का सिलेक्शन किया जा सकता है और थ्रेड हमारे नहीं कटते हैं। आप देखेंगे बड़ी आसानी से हम स्क्रू को अनस्क्रू और स्क्रू कर सकते हैं और थ्रेड बिल्कुल भी हमारे ख़राब नहीं होते हैं। तो ये drill driver अटैचमेंट जो है इसमें हमने ड्राइवर की तरह इसको उपयोग कर लिया है। अब हम drill machine की तरह इसे उपयोग करेंगे। यहाँ पर हम इस वुड ब्लॉक में छेद करेंगे। आप देखेंगे काफ़ी मोटा वुड ब्लॉक है और इसमें हम वुड में होल करने वाली बिट जो है उसका यूज़ करने वाले हैं। तो मैं इसके चक में ये बिट जो है इसे लगा देता हूँ। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि टेन एम एम का इसका चक है और अब हमें इसका टॉर्क जो है मैक्सिमम यानी थर्टी टू एन एम करना होगा और स्पीड हाई में रखनी होगी। तो यहाँ पर मैंने सभी सिलेक्शन जो है वो कर लिए हैं। हाई स्पीड में इसका मेन फ्रेम का जो ब्रशलेस मोटर है उसकी भी हमने सेटिंग कर ली है और अब हम इसमें होल करते हैं। आप देखेंगे बड़ी आसानी से ये वुड ब्लॉक में छेद कर सकता है। तो अभी हम आगे इससे मेटल में भी छेद करेंगे। मैं अभी वुड में आपको छेद करके दिखा रहा हूँ। आप देखेंगे बड़ी आसानी से ये वुड ब्लॉक में छेद कर पा रहा है। तो ये drill machine की तरह जो हेड अटैचमेंट है इसका उपयोग आप कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी तक मैंने जितने भी टूल्स परचेस किए हैं उसमें ये मुझे सबसे बेस्ट लगा, क्योंकि इसमें अलग-अलग अटैचमेंट्स को आप मेन फ्रेम के साथ कनेक्ट करके मल्टीपर्पज़ यूज़ में इस टूल को ले सकते हैं। अभी हमने ये ड्रिल बिट का उपयोग करके इस वुड ब्लॉक में होल किया है। अब हम ड्रिल बिट चेंज करेंगे और ये मेटल वाली ड्रिल बिट जो है इसका उपयोग करके मेटल में होल करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे मैंने इसे अटैच कर दिया है और आप यहाँ पर देखेंगे हमारे पास एंगल ग्राइंडर का ओपनर है जो कि मेटल का है और इसकी सीट की मोटाई जो है लगभग टू एम एम है। तो इस सीट में हम होल करेंगे। यहाँ पर देखेंगे कि क्या ये आसानी से इसमें होल कर पाएगा। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो multi head power tool है इसकी मोटर जो है वो काफ़ी पावरफुल है, इसलिए इसको आप प्रोफेशनल वर्क में भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके हेड अटैचमेंट की ड्यूरेबिलिटी जो है वो काफ़ी अच्छी है।
बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी होने की वजह से ये जल्दी ख़राब नहीं होंगे। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि इस मेटल सीट में हमने आसानी से होल कर दिया है। इस मेटल सीट की मोटाई टू एम एम थी और ये टूल जो है काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है और मैंने इसको पर्सनल काफ़ी सारा यूज़ में लिया है और मुझे ये टूल बेस्ट लगा है। अब हम क्या करते हैं कि हमने जो ड्रिल प्लस ड्राइवर अटैचमेंट है इसकी टेस्टिंग कर ली है, तो अब हम इस drill driver अटैचमेंट को हटा देते हैं और अब हम यहाँ पर ड्रिल प्लस हैमर अटैचमेंट जो है इसको यूज़ करके देखेंगे। ये भी काफ़ी अच्छा अटैचमेंट है और बड़ी आसानी से आप मेन फ्रेम के साथ इसे कनेक्ट कर पाएंगे। इस समय ये हैमर की पोजीशन में है, इसका स्विच हम ड्रिल की पोजीशन में कर देते हैं, तो अब आप इससे drilling भी कर सकते हैं। यहाँ पर इस पोजीशन में वुड या स्टील में drilling के ये काम आएगा। चलिए अब हम इसमें कंक्रीट या वॉल में होल करने वाली ड्रिल बिट जो कि टेन एम एम मोटाई वाली है और एस डी एस चक में ये लगती है। यहाँ पर एस डी एस चक हमारे हैमर ड्रिल अटैचमेंट में है, तो इसे हमने अपने अटैचमेंट के साथ कनेक्ट कर लिया है और मैं हैमरिंग पोजीशन में अपना जो टूल है उसे कर चुका हूँ। और मैं सबसे पहले आपको कंक्रीट में होल करके यहाँ पर दिखाऊंगा। ये आप देखेंगे कि ये कंक्रीट वाली जगह है और यहीं पर हम इस हैमर ड्रिल अटैचमेंट के द्वारा होल करेंगे। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरे पास एक कॉर्डलेस हैमर है जो कि न्यू बीट ब्रांड का है। जैसा वो परफॉर्मेंस दे रहा था वैसा ही ये भी परफॉर्मेंस दे रहा है। बस यहाँ पर दोनों में फ़र्क ये है कि इसमें हैमरिंग प्लस drilling का फीचर है, जबकि उसमें हैमरिंग, drilling और चीजलिंग तीनों फीचर थे। तो यहाँ पर अगर आपको वॉल में होल करना है, चाहे वहाँ पर आरसीसी ही क्यों ना हो, इस हेड अटैचमेंट के द्वारा आप बड़ी आसानी से होल जो है वो कर पाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे काफ़ी अच्छे से इसने होल जो है वो आरसीसी में कर दिया है। अब हम यहाँ पर ब्रिक में होल करके आपको दिखाते हैं। ब्रिक में होल करने में ज़रा भी आपको टाइम ही नहीं लगेगा, बड़ी तेज़ी से ये ब्रिक में होल कर सकता है। आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी इसने ब्रिक में होल जो है वो कर दिया है। यहाँ पर इस multi head power tool का जो हैमर ड्रिल अटैचमेंट है इसका परफॉर्मेंस आपने देखा। यहाँ पर इस हैमर ड्रिल अटैचमेंट में एस डी एस चक का इस्तेमाल किया गया है जो कि 26 एम एम है। अब हम इस हेड अटैचमेंट को मेन फ्रेम से निकाल देते हैं और दूसरा हेड अटैचमेंट जो है उसे मेन फ्रेम में लगाकर उसकी टेस्टिंग करेंगे। तो यहाँ पर अब हम नेक्स्ट अटैचमेंट जो है वो चेनसॉ अटैचमेंट है, इसको हम मेन फ्रेम के साथ लगाकर इसकी टेस्टिंग करने वाले हैं। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये सभी अटैचमेंट की मैंने टेस्टिंग की थी, तो मैं बैटरी को फुल चार्ज करके लाया था और सारी टेस्टिंग करने के बाद भी बैटरी के एक भी पॉइंट डाउन नहीं हुए। तो चलिए ये जो चेनसॉ अटैचमेंट है इसके द्वारा हम एक पेड़ की डाल को कट करते हैं। आप देखेंगे कितना अच्छा परफॉर्मेंस ये चेनसॉ हेड अटैचमेंट दे रहा है। इसने बड़ी आसानी से डाल को कट किया है। मैं फिर से एक और टुकड़ा यहाँ पर आपको काट के दिखाता हूँ। आप देखेंगे कितना अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पर हमको देखने को मिल रहा है। और ये जो चेनसॉ अटैचमेंट है ये फोर इंच वाला चेनसॉ अटैचमेंट है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस हमको देखने को मिला है। यहाँ पर मैं आपको फिर से एक बार कट करके दिखाता हूँ। आप देखेंगे कितनी अच्छी तरह से ये पेड़ की डाल को कट कर सकता है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि गार्डनिंग पर्पज से ये जो चेनसॉ अटैचमेंट है ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देता है और काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है।
यहाँ पर जो बैटरी है उसका लेबल भी मैं आपको अभी चेक करके दिखाऊंगा। मैंने ये कई सारे पीस जो हैं इस डाल से कट किए हैं और मैं इसका जो बैटरी लेवल है उसे आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे इसका बैटरी लेवल अब भी फुल बता रहा है, यानी इसकी बैटरी अभी ज़्यादा डाउन नहीं हुई है, फुल ही दिखा रही है। चलिए इस अटैचमेंट को भी आपने देख लिया, इसका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था। अब मैं यहाँ पर दूसरा हेड अटैचमेंट जो है उसको टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा। तो वो हेड अटैचमेंट है हमारा एंगल ग्राइंडर हेड अटैचमेंट। तो इस अटैचमेंट का भी मैं उपयोग करके आपको इसकी टेस्टिंग जो है वो दिखाता हूँ। यहाँ पर इसे हमने मेन फ्रेम के साथ इस तरह से आप देखेंगे लॉक कर दिया है और अब हम इससे कटिंग जो है वो करके देखेंगे। तो मेटल का एक पाइप है, साथ ही एक मेटल की रॉड आप समझ लीजिए, ये एक मेटल की रॉड है जो कि सॉलिड है, इसको हम कट करेंगे। पहले मैं आपको पाइप को कट करके दिखाता हूँ। ये मेटल का पाइप है और यहाँ पर मैं इसे कट करके आपको दिखाऊंगा कि ये एंगल ग्राइंडर हेड अटैचमेंट का परफॉर्मेंस कैसा है। काफ़ी अच्छा हेड अटैचमेंट है, ये आपके काफ़ी उपयोग आएगा और आप देखेंगे कि बहुत आसानी से इसने पाइप को कट किया है। तो यहाँ पर इस तरह से मैं ये पाइप का टुकड़ा आपको दिखाता हूँ कि ये जो मेटल का पाइप है इसे इसने बड़ी आसानी से कट कर दिया था। मैं फिर से एक पीस आपको इसका जो है कट करके दिखाता हूँ कितना अच्छा परफॉर्मेंस ये दे रहा है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो एंगल ग्राइंडर हेड अटैचमेंट है इसमें 125 mm का जो कटिंग डिस्क है वो लगाया जाएगा। 100 mm का मैंने लगा रखा है, आप 125 mm का भी इसमें कटिंग डिस्क लगा सकते हैं। तो ये जो मेटल का पाइप है इसको आप देखेंगे इसने कितनी आसानी से कट किया है। और अब यहाँ पर मैं आपको इस मेटल के सॉलिड रॉड को कट करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर जो मेटल की रॉड हैं जैसे सरिया हुई, उनको भी आप इस एंगल ग्राइंडर की सहायता से आसानी से कट कर सकते हैं। तो चलिए मैं इस सॉलिड मेटल की रॉड को कट करके आपको दिखाता हूँ। मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरे पास जब मैं वीडियो शूट कर रहा था तो सरिया वगैरह थी नहीं, इसलिए मैं आपको कट करके नहीं दिखा पाया। जो कुछ मुझे मिला उस समय उसी से मैंने वीडियो जो है वो शूट किया है। आप इससे जो सरिया हैं उनको भी अच्छे से कटिंग कर सकते हैं। काफ़ी पावरफुल है ये जो एंगल ग्राइंडर हेड अटैचमेंट है, चूँकि इसकी मोटर ही पावरफुल है तो इसलिए काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस हमें देखने को मिलता है। चलिए अब हम इस हेड अटैचमेंट को निकालते हैं और दूसरा हेड अटैचमेंट जो है उसे लगाएंगे। तो ये एंगल ग्राइंडर हेड अटैचमेंट हमने मेन फ्रेम से निकाल दिया है और अब यहाँ पर ये आप देखेंगे ऑसिलेटिंग मल्टी हेड अटैचमेंट है, इसे मैं मेन फ्रेम के साथ लॉक कर देता हूँ। और इस हेड अटैचमेंट में अलग-अलग टूल्स जो हैं वो लगते हैं। जैसे सबसे पहले मैं इसमें आपको कटिंग टूल जो है उसको लगा के दिखाता हूँ। ये कटिंग टूल है और इसे मैं इस अटैचमेंट के साथ कनेक्ट करने वाला हूँ। आप देखेंगे इस तरीके से इसे हमें उठाना है, स्पेस बन जाएगा, उसमें इसे हमें फंसा लेना है और फिर से लॉक हो जाएगा।
अब हम इस अटैचमेंट के द्वारा वुड, प्लास्टिक या मेटल में कटिंग कर सकते हैं। मैं सबसे पहले आपको प्लास्टिक के पाइप में कट करके दिखाता हूँ किस तरह के काम ये आ सकता है। यहाँ पर मुझे प्लास्टिक के पाइप में एक होल करना है और मैं इस तरीके से इस टूल की मदद से प्लास्टिक के पाइप में एक होल जो है वो कर सकता हूँ। यहाँ पर हमें अगर राउंड शेप में होल करना होता तो उसके लिए अलग से टूल्स आते हैं, लेकिन इस तरह के स्क्वायर या रेक्टेंगुलर या ट्रायंगल शेप में आप पाइप में कटिंग कर सकते हैं इस टूल की सहायता से। आप देखेंगे कितने अच्छे से इसने कटिंग जो है वो की है। इस तरीके की कटिंग आप प्लास्टिक, वुड या मेटल में कर सकते हैं। हालाँकि प्लास्टिक या वुड में कटिंग में यही ब्लेड इस्तेमाल होगा, लेकिन मेटल में ब्लेड दूसरी तरह का यूज़ होगा, वो अलग से अलग तरह के ब्लेड आते हैं। अब हम इस पाइप की ही पूरी कटिंग कर रहे हैं। जैसे हमें पाइप ही कट करना हो तो किस तरीके से इस टूल की सहायता से आप पाइप की कटिंग कर सकते हैं। आप देखेंगे कि आपके जो कठिन काम है उन्हें ये बड़ी आसानी से कर सकता है। यहाँ पर ऑसिलेटिंग टूल हेड अटैचमेंट के द्वारा इस तरह से आप प्लास्टिक या वुड की कटिंग कर सकते हैं। अभी आपने देखा कि पाइप की कटिंग मैंने आपको करके दिखाई। अब मैं इसी हेड अटैचमेंट में दूसरे तरह के जो टूल्स हैं उनको कनेक्ट करूंगा। हेड अटैचमेंट यही रहेगा। अभी हमने कटिंग की है, अब हम सैंडिंग करके देखेंगे। तो ये जो ब्लेड है इसे मैंने निकाल दिया है और आप देखेंगे कि इस तरह का ये अटैचमेंट इसी टूल हेड के साथ में आता है और यहाँ पर इसमें सैंड पेपर जो है वो अटैच हो जाता है। आप देखेंगे इस तरह के सैंड पेपर भी हमें साथ में ही मिले थे। इनमें से मैं एक सैंड पेपर जो है वो निकाल लेता हूँ और अब मैं वुड में आपको सैंडिंग करके दिखाऊंगा। वुड या मेटल में सैंडिंग कर सकते हैं। मेटल में जैसे पेंट लगा है तो उसे आप सैंडिंग के द्वारा निकाल सकते हैं। वुड में भी आप सैंडिंग इस हेड अटैचमेंट के द्वारा कर सकते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे काफ़ी रफनेस है इस वुड ब्लॉक में। हम इससे सैंडिंग करते हैं। यहाँ पर सैंडिंग में हालांकि काफ़ी टाइम लगता है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रफनेस थी और मैंने धीरे-धीरे करके इसे काफ़ी ज़्यादा स्मूथ कर दिया है। आप देख पाएंगे कितना अच्छे से ये स्मूथ हो चुका है और मैं आपको यहाँ पर नज़दीक से अभी आपको दिखाता हूँ कि बिल्कुल भी रफनेस जो है वो नहीं रही है। काफ़ी अच्छे से सैंडिंग हो चुकी है और यहाँ पर स्मूथ है और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रफ था तो हमने इसे स्मूथ कर दिया है। यहाँ पर इस अटैचमेंट के द्वारा मेटल में अगर पेंट वगैरह लगा है तो उसे भी आप स्मूथ कर सकते हैं। तो इस तरह से सैंडिंग जो है वो की जा सकती है इस हेड अटैचमेंट के द्वारा। इस हेड अटैचमेंट को हमने निकाल दिया है मेन फ्रेम से और अब हम नेक्स्ट हेड अटैचमेंट जो कि आप देखेंगे एक कर्व सॉ है और ये भी काफ़ी यूज़फुल अटैचमेंट है। यहाँ पर कर्व सॉ लिखा हुआ आप देख पाएंगे। इस हेड अटैचमेंट को हम अपने मेन फ्रेम के साथ कनेक्ट करते हैं और इसे मैंने लॉक कर दिया है। और इस अटैचमेंट के द्वारा आप कटिंग जो है वो कर सकते हैं, लेकिन कटिंग कैसी, आप कर्व में या अलग-अलग शेप में वुड या प्लास्टिक यहाँ तक कि मेटल में भी कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसका जो ब्लेड है इसको आप इस तरह से ऊपर साइड डायरेक्शन में लगाएंगे। वैसे आप अपने यूज़ के अनुसार इसे नीचे साइड भी कर सकते हैं। मैं इसे इसी डायरेक्शन में लगाऊंगा क्योंकि अभी मैं इसको इसी डायरेक्शन में यूज़ करने वाला हूँ।
और आप देखेंगे इस तरह से मैंने ब्लेड को यहाँ पर लगा दिया है और मैं अब वही प्लास्टिक के पाइप जो है उनकी कटिंग करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ से हमें प्लास्टिक का पाइप कट करना है तो कितनी आसानी से इसके द्वारा पाइप की कटिंग जो है वो आप कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने इस multi head power tool के सभी अटैचमेंट का उपयोग पहले ही करके देख लिया था। जब मुझे ये सही लगा कि नहीं, ये अच्छा परफॉर्मेंस देता है, ड्यूरेबल है और इस multi head power tool के सभी अटैचमेंट की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, तब मैंने ये डिसाइड किया कि मैं इस पर एक डिटेल वीडियो बना दूँ। तब मैंने ये वीडियो जो है शूट किया है। यहाँ पर अब हम इस प्लाई में एक राउंड शेप की कटिंग जो है इस कर्व सॉ के द्वारा करेंगे। तो मैं एक राउंड सर्किल जो है उसे बना लेता हूँ, जिससे कि मुझे ये पता चल सके कि हमें कर्व सॉ किस जगह से कटिंग में यूज़ करना है। अब हम ब्लेड को ऊपर की डायरेक्शन में लगाएंगे, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि ब्लेड जो है ये ऊपर की डायरेक्शन में लगता है। ये आपके यूज़ पे निर्भर है, आपको कैसे ज़्यादा सुविधा मिलती है उसी अनुसार आप ब्लेड को लगा सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि अब हम राउंड शेप में कटिंग कर रहे हैं। हालांकि मुझे ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है इस तरह के कामों का, लेकिन फिर भी मैं आपको एक जो है डेमोस्ट्रेशन दे रहा हूँ कि आप किस तरह से इस टूल को उपयोग में ले सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि काफ़ी अच्छे से ये टूल जो है काम कर रहा है। अच्छा, इस टूल हेड के द्वारा आप वुड वर्क जो है उसे भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे राउंड शेप में हमने एक सर्किल टाइप कटिंग जो है इस प्लाईवुड में की है और बड़ी आसानी से इस टूल हेड के द्वारा आप इस तरह की कटिंग जो है वो कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस टूल हेड को भी आपने देखा कि ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। अब हम मेन फ्रेम से ये टूल हेड अटैचमेंट निकाल देते हैं और नया अटैचमेंट जो कि एक तरह का प्रेशर वॉशर है, जिससे कार, बाइक वगैरह की क्लीनिंग जो है वो आप कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो प्रेशर वॉशर अटैचमेंट है इसका परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी अच्छा लगा, क्योंकि मैंने जो पहले एक cordless pressure washer purchase किया था उसमें इतना अच्छा प्रेशर नहीं था, लेकिन इसका प्रेशर काफ़ी अच्छा है। और ख़ास बात यह है कि इसके अंदर जो पंप है उसमें जो पिस्टन है वो मेटल का है। चलिए मैं इसे कनेक्ट करता हूँ और मैं आपको इसकी टेस्टिंग दिखाता हूँ। उस cordless pressure washer से इसका परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इसका जो वाटर प्रेशर है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। हालांकि आपको उतना अच्छा विजिबल नहीं होगा, फिर भी मैं आपको दिखाने का प्रयास करूँगा थोड़ा सा। यहाँ पर आप देखेंगे कि हम इसकी मोटर की स्पीड को भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये सारी सेटिंग्स भी आप इसमें कर सकते हैं, यानी प्रेशर को अगर कम ज़्यादा करना है तो मोटर की स्पीड को कम करके आप प्रेशर को कम कर सकते हैं, मोटर की स्पीड को बढ़ा के आप प्रेशर को ज़्यादा कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है और क्लीनिंग में आप इसको उपयोग में ले सकते हैं, जैसे कार या बाइक की क्लीनिंग करनी है। यहाँ पर मैं आपको एक कार्डबोर्ड में इसके प्रेशर के द्वारा कटिंग करके दिखाता हूँ, जिससे कि आपको ये थोड़ा सा अंदाज़ लग पाएगा कि इसका जो प्रेशर है वो काफ़ी अच्छा है और इससे अच्छे से क्लीनिंग की जा सकती है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो cordless multi head power tool है, इसके सभी attachment, main frame, battery, charger सब आपको इंडिविजुअल यानी अलग-अलग बाई करने होंगे। सभी के बाई लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.